पूरा हिस्ट्री है, एजुकेशनल हिस्ट्री, ठीक है। वहाँ पे कोई डिनेस्टीज का नहीं है, साम्राज्य नहीं है, कुछ ऐसा मेंशन नहीं है। वहाँ पे ओनली एजुकेशन सिस्टम कैसा था, गुरुकुल सिस्टम, ये सिस्टम सब कुछ है, ठीक है। वही कंटेम्प्रेरी बुक किनका नहीं है, एएनयू बच्चे आप लोगों का नहीं है। तो एएनयू बच्चे आप लोग फिलोसॉफिकल फाउंडेशन पढ़ेंगे, उसमें आपका एजुकेशनल जो भी मॉडिफिकेशन आया है old period to new period और मॉडर्न पीरियड सब कुछ मेंशन्ड है, A to Z, Jainism, Islamic, Hinduism, Gurukul system, Vivekananda ji का है, रविंद्रनाथ टैगोर जी का है, सब कुछ मेंशन है ए टू जेड, ठीक है। सो ऐसे करके चलता है। पहले तो Socialization का पॉइंट जानना है, what is socialization, what do you mean by socialization, ऐसे आता है क्वेश्चन। आप क्या समझते हैं Socialization है क्या? बेसिक अगर ये चीज़ आता भी नहीं हो ना, पॉइंट ये है कि अगर नहीं आता है, ये पार्ट नहीं आता है, फिर भी आपको मेंशन करना है, because this is the introduction part and introduction part is आपको सब में देना रहता है, it is compulsory for all question. Okay, so introduction में आपको थोड़ा सा लिखना है कि आप क्या समझते हैं Socialization का मतलब क्या होता है, ठीक है, एंड उसके अकॉर्डिंग Meaning देंगे, then concept लिखेंगे, Definition नहीं देंगे डायरेक्ट, पहले कंसेप्ट थोड़ा लिखेंगे because it is related to meaning, इसके अर्थ के साथ जुड़ा हुआ है, इसलिए हम थोड़ा सा मेंशन करेंगे कंसेप्ट को। इसके बाद आता है Definition. Definition ज़्यादा मत देंगे, ज़्यादा नहीं देना है because only one और टू, बट यहाँ पे मैंने ओनली वन दिया है because उसका भी रीज़न है। ये क्वेश्चन बहुत बड़ा क्वेश्चन है, बहुत ही बड़ा क्वेश्चन है, because आपके बुक में यूनिट फोर में मेंशन्ड है agencies of Socialization and agencies को अगेन डिफाइन करना है, कौन से agencies होते हैं। There are two types of agencies, primary agencies and secondary agencies. अभी बोल सकते हैं प्राथमिकता एंड द्वितीयता। सो प्राथमिक अवस्था में कौन-कौन से चीज आएँगे, द्वितीयता कौन-कौन से आएँगे, प्राइमरी लेवल में कौन आएँगे, सेकेंडरी लेवल में कौन आएँगे। सो what comes first ऐसे करके हम मेंशन कर सकते हैं। वहाँ पे कैरेक्टरिस्टिक्स मेंशन हुआ, देखिए सोशल agencies को अगेन यहाँ पे भी टू टाइप्स में मेंशन किया है, एक फॉर्मल एक इनफॉर्मल, ठीक है। उसके बेसिस पे मेंशन करने के बाद उसके प्रोसेस को लिखना है। फिर मैंने ना कुछ पॉइंट ऐड किया है जो आपके बुक के अकॉर्डिंग न्यू में ऐड किया गया है, उसको भी मैंने मेंशन किया है, मैं आपको भेज दूँगी। सो, उसके बेसिस पे जाना है। इतना कंपलसरी पॉइंट है, ये जो दो पेज था, ये दो पेज कहीं पे भी Socialization आता है इतना तक कंपलसरी था, ठीक है, कंपलसरी पॉइंट है। उसके बाद आपको फैमिली जो क्वेश्चन आया, अभी क्वेश्चन में मेंशन हुआ <clears throat> what do you mean by socialization process और Socialization हो गया, एंड कर दिए एक हाफ पार्ट, और एक हाफ पार्ट में मेंशन हुआ describe the primary socializing agent. Primary socializing agent, अभी प्राइमरी मीन्स प्राथमिकता, एक छोटा बच्चा ये लिटिल चाइल्ड और एक छोटा बच्चा कहाँ से लर्न करता है समाजीकरण, कहाँ से सीखता है कि उसको सोशल होना है, या फिर कहाँ से वो लैंग्वेज सीखता है, कहाँ से वो स्टार्ट करता है अपना life. That is the basic point of socialization. ये फोकल पॉइंट है, बेसिक पॉइंट है, वर्ड्स को आप चेंज करें थोड़ा सा इंटरेस्टिंग लगेगा, सेंट्रल पॉइंट है। तो ये होता है फैमिली। तो फैमिली के बारे में बहुत इंपॉर्टेंट है, तो फैमिली को थोड़ा सा आप करेंगे। सो देखिए, फैमिली का Introduction दिए, फिर Definition दिए, उसके कैरेक्टरिस्टिक्स को मेंशन करेंगे, family as an agency of socialization उसको मेंशन करेंगे, इतना एनफ होता है। वैसे स्कूल का देना है, कम्युनिटी का एक पेज देना है and role in child development community के बारे में लिखना है, ठीक है, ऐसे करके देना है। बट उसके अंदर में और भी क्वेश्चंस है, सिलेबस के अकॉर्डिंग ओनली एक क्वेश्चन दिख रहा है, बट वहाँ पे और भी एक दो क्वेश्चंस हैं, तो इसको थोड़ा डिटेल पढ़ेंगे because TET में जितना चाहिए मैं उतना भी दे रही हूँ, ठीक है। तो उस बेसिस में मैं एक्स्ट्रा पढ़ाऊंगी, तो प्लीज़ मतलब आप अच्छे से सुने, काइंडली इसको फोकस करो, अच्छे से याद रखो। इससे दो या तीन क्वेश्चंस आपको हर एक O S S T E T exams में हिंदी में, इंग्लिश में, दोनों में मिल जाएंगे, ठीक है, दोनों में मिल जाएंगे। सीडीपी के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में से एक है, ठीक है। वॉइस आ रहा है? Am I audible? Yes और नो? ओके चलो, तो ओके चलो स्टार्ट करते हैं। सो क्वेश्चन क्या क्या आ सकता है मैंने बता दिया, ठीक है। क्वेश्चन अभी मुझे टाइम नहीं हो रहा, मैं अगेन क्वेश्चंस आप लोगों को सेट करवा दूंगी, पूरा बुक खत्म हो जाएगा, मैं एक दिन बैठूंगी, आपको यही सैटरडे मैं आप लोगों को दे दूंगी सारा, because Saturday Saraswati पूजा है, मैं उस दिन आपको बता दूंगी, सारा कुछ क्वेश्चंस दे दूंगी, ईच बुक का क्वेश्चंस ऐसे ऐसे धीरे धीरे मैं मेंशन करते जाऊंगी, ठीक है। बोथ ईयर के स्टूडेंट्स को मैं दे दूंगी, मतलब नागार्जुना स्टूडेंट, के के स्टूडेंट, सबको मैं दे दूंगी क्वेश्चन, ठीक है। अभी देखो first agencies of socialization. Socialization क्या होता है? The act of adapting behaviour to the norms of a culture और सोसाइटी is called socialisation. बहुत छोटा सा लाइन है। The act of adapting, आप कैसे बिहेव करेंगे, कैसे एक्ट करेंगे, एक्ट मीन्स एक्टिंग, उसके साथ वैसे ही नेचर को शो करना, मतलब आप जिसके साथ जुड़े हुए हैं, एसोसिएट है, वो वैसे ही नेचर को शो करना। The act of adapting behaviour, किसको एडप्ट करना है? बिहेवियर को एडप्ट करना है। प्लीज म्यूट करो। क्या बात है?
प्लीज़ अपने फ़ोन्स को बच्चों से दूर रखो एंड अच्छे से सुनो। बार बार ऐसे बीच बीच में मत करो। कितना बार बोलूँ? मेरा वॉइस कट के आ रहा है। तो सोसाइटी में सबसे important thing is culture. Culture आपका संस्कृति आप बोल सकते हैं, संस्कृति। तो संस्कृति में जो भी रहता है, जो भी कल्चर्स रहता है, वो उसका हार्ट है बोल सकते हैं। संस्कृति means heart of the society. Culture is the heart of the society. Society में अगर कल्चर ना रहे then हम भी एग्जिस्ट नहीं करेंगे, we can not exist here. So the act of adapting behaviour, आप कैसे बिहेव को अडेप्ट कर रहे हैं जो कि आपका कल्चर का नॉर्म्स बता रहा है। कल्चर का नॉर्म्स क्या है? Just like rules and regulations जो रहता है सोसाइटी में, उसको फॉलो करना। अभी आपका कल्चर बोलेगा आपको ऐसा पहनना है, ऐसा खाना है, ऐसा करना है, ओके, आप जेन्युइनली ऐसा कुछ खा नहीं सकते जब तक आप बड़े नहीं होते। ये जो थिंग्स आते हैं ना, स्टेरियोटाइप्स है, ये थॉट्स है, सोसाइटी का थॉट्स है। ये सोसाइटी किसने बनाया? We build them, हमने बनाया, मिलके बनाया, बहुत सारे सोसाइटीज बनाए, जैसे Hindu societies, Muslim societies, Christian societies, बहुत सारे सोसाइटीज बना लिए। अभी इसको ना कहीं कहीं पे हम लोग बोलते हैं कम्युनिटीज भी, ठीक है। सो कम्युनिटीज सोसाइटीज का एक पार्ट होता है, छोटा छोटा पार्ट है। जैसे एक एरिया में बहुत सारे कॉलोनीज होते हैं, वैसे ये भी होता है, ठीक है। ऐसे कम्युनिटी भी छोटे छोटे कॉलोनीज है, ठीक है, राइट। सो यहाँ पे बिहेवियर आप सोसाइटी के कल्चर के थ्रू करेंगे। सोसाइटी में जो एग्जिस्ट कर रहा है, समाज में जो संस्कृति प्रेजेंट है, मतलब वहाँ पे है, पहले से ही है, उसके हिसाब से आप खुद को क्या करोगे, चेंज करोगे। That means behaviour को एडप्ट करेंगे, आफ्टर that वैसे ही शो करेंगे। So that is called society. मैं सिंपल बोलूँ तो that is called, हम क्या है, social being, we are social being, so we have the ability to adjust with the society and this is called socialization. ये बहुत सिंपल वर्ड में है कि हम चाहते हैं कि हम तो सोशल बीइंग है, क्या है, सामाजिक मनुष्य हैं, अभी उसके हिसाब से हम समाज में रहने के लिए ट्राई कर रहे हैं, तो उसको कहा जाता है क्या, सोशलाइजेशन, ठीक है। अभी Meaning क्या है, the word socialization can can भी होगा या फिर can described as बोल सकते हैं आप लोग, कैन भी लिख दे तो बेटर रहेगा। यहाँ पे आप uh, जैसे चेंज कर सकते हैं, the word socialisation means भी लिख सकते हैं, या फिर the word socialisation शब्द जो समाजीकरण का शब्द है, ये शब्द का मतलब क्या है, अर्थ क्या है, the process of making social, the process of making social. आप जैसे यूज करते हो ना, हम लोग अभी के टाइम पे different types of social medias use करते हैं, इंस्टाग्राम हो गए, ट्विटर हो गए, मतलब ट्वीट करने के लिए, या फिर व्हाट्सअप हो गए, जो भी हो गए, ये सारे क्या है आपको सोशल बना रहे हैं। सो, आप क्या कर सकते हैं, लॉट ऑफ पर्सन्स के साथ एक्सचेंज कर सकते हैं अपने थॉट्स को, एक्सपीरियंसेस को, या फिर अपने ऑप्शंस uh, जो भी आपके माइंड में डिफरेंट थिंग्स को लेके, बिजनेस को लेके माइंड में ऑप्शंस आ रहे हैं, उसको आप क्या करते हैं, शेयर करते हैं। तो ये एक प्रोसेस है, आपको एक प्रक्रिया में डाला गया है। एंड ये प्रक्रिया जैसे कि आपके शरीर में हो रहा है ना विकास, विकास क्या हुआ, development, development is just like ये कंटिन्यूइंग प्रोसेस, ये कंटिन्यूइंग प्रोसेस है ना, वैसे ये सोशल डेवलपमेंट भी कंटिन्यूइंग प्रोसेस है, because इसका स्टार्टिंग है बट एंडिंग ऐसा हम कभी भी एंड नहीं कर सकते जब तक हम डेथ नहीं करते, ठीक है। तो it start with mother body, that is the womb, womb से स्टार्ट होता है, एंड होगा टुम्ब में, that is अ, आप बोल सकते हो कहीं पे हमारा डेथ हो गया तो हमें जहाँ पे जलाते हैं या फिर जहाँ पे समाधि रखते हैं, तो हमारे समाधि बना के रखते हैं, तो ये हो गया उम टू टुम्ब। सो ये रिलेशनशिप कैसे बनता है, सोशल कैसे बनते हैं हम लोग, ये स्टार्ट होता है उम से, एंड होता है टुम्ब में, ठीक है। W O M B T O M B, ठीक है, आपके गर्भावस्था से आरंभ हुआ, समाधि में अंत हुआ, तो ये हो गया सोशल प्रोसेस। अभी कंसेप्ट देखेंगे, इस सोशल वर्ड जो है that means social होने से ही सोशलाइजेशन हम होंगे, समाज में मिलने से ही हम लोग मिलजुल के रहेंगे, तभी तो हम समाजीकरण करेंगे ना। तो the term socialization is used to refer to the sequence of social learning experiences that result in the integration of individual in the society. Suppose आप एक पर्सन हैं एंड धीरे धीरे आपको एक सोसाइटी में क्या करना है, एडजस्ट करना है, एडप्ट करना है, वहाँ के बिहेवियर के साथ आपको मैच करना है। उसके बिहेवियर में सोसाइटी का खुद का भी एक कैरेक्टर है, because society में हम एक जाति के हैं। जैसे सपोज थिंक कर लीजिए, मैं कहीं पे घूमने गई हूँ, सो मैं यहाँ की हूँ, मुझे यहाँ का कल्चर पसंद है, मैं जानती हूँ, we know that I am Hindu और I am Indian, सो मैं फॉलो करती हिंदुइज्म को, एंड मैं अगर अभी क्या करूँ, मैं अफ्रीका में चली जाऊँ, ठीक है, सो उस जगह पे जैसा एनवायरनमेंट है, जैसा वहाँ का कल्चर है, मैं अडेप्ट नहीं कर पाऊंगी। तो मुझे क्या चाहिए, lot of time period to adjust with it. So उसके साथ एडजस्ट करने के लिए, उस सोसाइटी में एडजस्ट करने के लिए मुझे क्या चाहिए, चेंजेस लाना पड़ेगा खुद में। ये जो मैं चेंजेस ला रही हूँ खुद में, कैसे ला रही हूँ, बाय लर्निंग, सीख के, सीखना। मैं उन लोगों को देख रही हूँ, बाय ऑब्जर्विंग दैम, क्या करूँ मैं? I can learn everything and after learning मैं क्या करूँगी? प्रोसीड करूँगी। कैसे? उन जैसा बनने को। ठीक है? सो Socialization जो शब्द है या टर्म है it is use to refer to the sequence of social learning ये स्टेप वाइज मैनर में होता है। ऐसा नहीं होता। इसका पहला स्टेप होता है इमिटेशन अनुकरण करना। अनुकरण। मैं आपको देख के कुछ सीख रही हूँ। That is called अनुकरण। ठीक है? इमिटेशन एक छोटा बच्चा अपने पापा माँ से कुछ सीख रहा है या फिर पिता माता से कुछ सीख रहा है फादर मदर से कुछ लर्न कर रहा है और they can learn from their elders और यंगर्स किसी से भी वो सीख सकते हैं। ऐसा सीखने के लिए पर्टिकुलर कोई बड़े का ज़रूरत नहीं पड़ता। आप छोटे भी, छोटों से भी सीख सकते हैं, बड़े से भी सीख सकते हैं। तो कहीं से आप सीख रहे हैं, कोई कैरेक्टर आपको अच्छा लगा, आप सीखना स्टार्ट किए। सो ये जो हम सीख रहे हैं that is called learning experiences and इसे बहुत सारा क्या चाहिए? सीक्वेंस चाहिए। That means एक के बाद एक होगा। ऐसा नहीं है, साथ ही साथ हो गया। या फिर ये टाइम पीरियड नीड नहीं करता। कोई भी चीज़ को आप पढ़ाई भी कर रहे हो, वो भी स्टेप वाइज मैनर में होता है and needs lot of time ये भी लॉट ऑफ़ टाइम के ऊपर डिपेंड करता है। सो, ये जो सोशल लर्निंग प्रोसेस है that result in integration आप जितना सीखेंगे, जितना लर्न करेंगे, उससे क्या होगा? आप उस सोसाइटी के साथ मिक्स हो जाएँगे। That is called integration integrate with this society और इंडिविजुअल वहाँ पे उस सोसाइटी में फिट हो रहा है। एंड इसके लिए एक थॉट आता है, ठीक है? एक बायोलॉजिकल थॉट है जो कि इसमें आपको शॉर्ट में भी पूछा जाता है सोशलाइजेशन के related that is called survival of the fittest जो एक सोसाइटी में फिट होता है, वही यहाँ पे एग्जिस्ट कर सकता है। बट जो नहीं कर पाएगा, वो एग्जिस्ट नहीं करेगा, वो मर जाएगा। जैसे कि सडनली अगर यहाँ पे सिचुएशन खराब हो जाए सपोज़ यहाँ पे स्नोफॉल होना स्टार्ट करे, जो हो नहीं सकता, पॉसिबल नहीं है, या फिर बहुत बड़ा अर्थक्वेक आ गया, ठीक है, अभी इस सबसे क्या हो जाएगा, फ्लड आ गया या अर्थक्वेक, बाढ़ आ गया या फिर तूफान आ गया, साइक्लोन आ गया, कुछ भी एक हो गया, तो उस सिचुएशन के साथ हम एडजस्ट कर पाएँगे। कुछ लोग करेंगे, कुछ लोग नहीं कर पाएँगे। जो नहीं कर पाएँगे वो मर जाएँगे, जो कर सकते हैं वो न्यू कैरेक्टर को एडप्ट करेंगे। तो ये बोला जाता है रीसोशलाइजेशन, इसको बोलते हैं पुनः समाजीकरण। जहाँ पे आप न्यू कैरेक्टर सीखते हैं, एक कैरेक्टर में आप हैं, वहाँ पे आप सोसाइटी में रह रहे हैं, बट आपको नया जगह जाना पड़ा, वहाँ पे भी और कुछ सीखना पड़ा, उस सोसाइटी में आप पूरे ज़िंदगी अभी बिताओगे, तो उसको बोलते हैं पुनः समाजीकरण। ये भी आपके लाइफ में बहुत बार होता है। आप जब भी कुछ नया सीखते हैं तो उसको हम समाजीकरण में ऐड कर लेते हैं। जैसे कि आप अगर पहले स्टेज में हैं, ठीक है, जैसे एक छोटा बच्चा एक डांस स्टेप लर्न किया, एक स्टेप को लर्न किया, नेक्स्ट डे उसने क्या किया? और एक स्टेप को लर्न किया। तो वन प्लस वन हो गया टू हो गया। अभी और एक स्टेप को लर्न किया तो कंप्लीट डांस को उसने सीख लिया। थ्री टू फोर डेज़ के बाद वो कंप्लीट डांस को सीख लिया। अभी वो उसने परफॉर्मेंस दिया। ये परफॉर्मेंस कहाँ पे दिया? एक कम्युनिटी में, एक सोसाइटी में दिया। Because वहाँ पे वो अपने आप को प्रेजेंट कर रहा है। तो ये होता है सोशलाइजेशन प्रोसेस वैसे ही हम अपने आप को प्रेजेंट करते हैं एवरी कैरेक्टर के साथ न्यू कैरेक्टर्स के साथ, ठीक है? अभी सपोज़ ये कैरेक्टर तो ऑलरेडी उसके पास है, इस कैरेक्टर के साथ वो दूसरे कहीं पे जाता है बट वहाँ पे बोला जाता है कि तुम वर्सटाइल डांसर बनो that means तुम डिफरेंट कंसेप्ट को भी लर्न करो। तो उसके साथ वो ऐड करने लगा डिफरेंट डांस स्टेप्स को। तो क्या हो जाएगा अभी? न्यू बिहेवियर और न्यू स्टेप्स वो लर्न करके दिखाएगा या न्यू टाइप्स के स्टाइल्स को अपनाएगा। तो दैट इज़ कॉल्ड रीसोशलाइजेशन पहले आ गया समाजीकरण, उसके बाद आ गया री रीसोशलाइजेशन दैट मीन्स पुनः समाजीकरण। सोशलाइजेशन देन रीसोशलाइजेशन हो गया। अच्छा नेक्स्ट स्टेप में चलते। इतना क्लियर है? यस और नो नेक्स्ट नेक्स्ट में चलते। हाँ बोलिए। Okay so according to Johnson ठीक है, बहुत इजी है इनका, इसलिए मैंने यहाँ डाला है। बहुत है रॉस का है गैरेट का है, बहुत लोगों का है। सोशलाइजेशन के ऊपर आप हंड्रेड प्लस आपको मिल जाएँगे साइकोलॉजिस्ट एंड एजुकेशनिस्ट उनके डेफिनेशन भरे पड़े हैं, ठीक है। सो आपको उतना नहीं लिखना है ओनली एक या दो याद रखना है बिकॉज़ यहाँ पे हम फैमिली का फिर से देंगे स्कूल के लिए भी डेफिनेशन देंगे पीयर ग्रुप के लिए डेफिनेशन देंगे कम्युनिटी के लिए देंगे। सो इतना ज़्यादा डेफिनेशन है बोल के हमने यहाँ पे एक लिया, ठीक है। तो कंसेप्ट वाइज चलते हैं। कंसेप्ट वाइज क्या है? According to Johnson 1961 socialization is ये वन काइंड ऑफ़ लर्निंग है। So socialization is learning that enables the learner to perform social roles. आपको क्या बनाता है? सोशल बनाता है। That means you can perform the social roles before the society और बिफोर द सोशल जो पर्सन्स है। तो सोशल जो पर्सन है और सोशल एबिलिटीज को आप शो कर रहे हैं सोशल एबिलिटीज सो किसके बिफोर शो कर रहे हैं? डिफरेंट सोसाइटल कंसेप्ट्स के ऊपर। तो इसको क्या बोलते हैं पता है? अगर कल्चर आपको रोक रहा है, कल्चर का कोई कोई नियम है ना, कोई कोई बाधा है, निषेध है, उसको बोलता है। दैट मीन्स जस्ट लाइक होता है ना, इसके आगे तुम आगे नहीं बढ़ सकते, तो उसको बोलते हैं taboos. That is called T O B double O B S, taboos, sorry T O B double O S taboos ठीक है? टबूज बोलते हैं। अगर यहाँ पे सोसाइटी मना नहीं कर रहा है, ठीक है तो टबूज वर्ड को हम यूज़ नहीं करेंगे। Taboos is basically use for norms and culture norms and culture अभी कल्चर क्या है? आपके संस्कृत। और संस्कृत वर्ड से ये आता है because हर एक कल्चर संस्कृत से ही आया है। सो, यहाँ से आ गया संस्कृति। संस्कृति के अकॉर्डिंग आप अपने कल्चर्स को क्या करते हैं? डिफरेंट डिफरेंट एंगल से हम एंजॉय करते हैं। तो मेरा कल्चर है मैं ऐसे रहूँगी हिंदू कस्टम में रहूँगी या फिर जैसे हमें पहनावा देते हैं वैसे करेंगे हम वैसे पढ़ेंगे वैसे चलेंगे ऐसा रहता है। इसलिए मल्टीपल क्या होता है? मल्टीपल कल्चर्स आ गए। अभी वैसे ही अगर निषेध के ऊपर नहीं चलेंगे तो लोग क्या करेंगे? बहुत ही ज़्यादा बिगड़ जाएँगे एंड डिफरेंट कल्चर्स में खुद को इंटीग्रेट कर लेंगे, कभी भी कुछ भी कल्चर्स के अकॉर्डिंग चल सकते हैं। तो टबूज रहता है। संस्कृति निषेध और निषेधों को टबूज कहते हैं। एंड अगर यौन संबंधी हुआ that means sexual attraction society में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जहाँ पे कल्चरल इंटीग्रेशन आज के टाइम पे हो रहा है that is marriage marriage या लव मैरिज उसको बोल सकते हैं। तो वो भी इंपॉर्टेंट है because हम स्कूल में बच्चों को उसी के बारे में ज़्यादातर बताते हैं कि स्कूल में क्योंकि हम वहाँ पे सेक्स एजुकेशन वर्ड को यूज़ नहीं करते हैं सो हम लव मैरिज वर्ड यूज़ करते हैं। लव मैरिज या फिर ऑपोजिट सेक्स के लिए अट्रैक्शन होना, लिंग भेद होना सो ये सारा जो वर्ड हम लोग यूज़ करते हैं ना, अगर उसके अकॉर्डिंग संस्कृति में कुछ मना किया गया है या फिर कल्चर ने मना किया है तो उस वर्ड को बोला जाता है incest incest I N C E S T मैं वर्ड बोल रही हूँ because इतना डिफ़िकल्ट वर्ड मैंने नहीं लिखा है बट आपको अगर कहीं पे भी दिखे तो उसके अकॉर्डिंग माइंड में घुसा के रखिए। That is एक हो गया अगर संस्कृति और कल्चर ने किसी चीज़ को रोका है कल्चर ने आपको रोका है, आप दूसरे कल्चर में नहीं जा सकते that is called cultural taboos cultural taboos T O B double O S and अगर यौन संबंधी that means sexual attraction और सेक्सुअल कोई भी ऐसे प्रॉब्लम्स हो या जो कि रोक टोक हो that means sexual problems के लिए आप कोई भी अदर कास्ट को नहीं जा सकते या फिर ऐसे डिज़ीज़ वाले कोई प्रॉब्लम है, जैसे होता है सेक्सुअल ऑर्गन्स में डिज़ीज़ होते हैं बॉडी में प्रॉब्लम्स रहता है, बहुत सारे ब्लड रिलेटेड प्रॉब्लम्स है तो उसके लिए भी रोक टोक होता है जो कि ट्रांसमिट हो सकता है सेक्सुअल रिलेशन से तो उसके लिए जो रहेगा तो उसको बोलते हैं incest I N C S T ये Socialization में सबसे लास्ट स्टेज में एडोलेसेंस पीरियड में बच्चों को सिखाया जाता है।
ठीक है, तो यहाँ पे इसलिए मेंशन कर रही हूँ because imitation से स्टार्ट हुआ। आप किसी को कॉपी कर रहे हैं, जैसे इमिटेट करना मीन्स प्रतिरूप, मतलब आप माता पिता जैसे बनने को ट्राई कर रहे हैं, वो उनको जो, जो भी पसंद है वैसे कपड़े पहन रहे हैं, वैसे वो ऑफिस जा रहे हैं तो उनको देख के बच्चे जाते हैं, तो ये होता है इमिटेट, कॉपी करना, अनुरूप। ठीक है, उसके लास्ट स्टेज में आते हैं तो हमें मिलेगा एडोलेसेंस, जहाँ पे हमारा पूरा विकास हो चुका है and we are very much attracted towards the opposite sex partner. ये सोसाइटी में हमारा सबसे इम्पॉर्टेंट चीज हम रिफ्लेक्ट करते हैं सोसाइटी को, that is हम हमेशा अट्रैक्ट हो जाते हैं ऑपोजिट सेक्स पार्टनर को, तो उसके लिए भी रोक टोक सोसाइटी ने ही बनाया, तो इसलिए मैंने वर्ड यूज किया। तो ये जो लर्निंग प्रोसेस है इसको किसने बोला? जॉनसन ने। Socialization is learning, <clears throat> socialization is learning that enables a learner to perform social. ये आपको बना रहे हैं सोसाइटी के हिसाब से, समाज के हिसाब से कि आप समाज में अपने रोल्स को दिखा सको। ठीक है, अभी कैरेक्टरिस्टिक्स में जाते हैं, maximum to maximum five to six characters देंगे, ज़्यादा नहीं, सिंगल लाइन। हाँ, हिंदी बच्चे आप लोगों के लिए मैंने जो मार्क करके दिया, ओनली पॉइंट्स लिखना है, एक्सप्लेनेशन नहीं देना है। That means एक पॉइंट को लिख दिए ना, उसके अंदर देखिए अभी जैसे learning process is must for socialization, अभी इसके लिए सोशलाइजेशन के लिए लर्निंग प्रोसेस चाहिए। अभी कैसे चाहिए, क्यों चाहिए, मैं चाहूँ तो अभी दस पेज लिख सकती हूँ, तो वैसे नहीं करना, ओनली सिंगल लाइन में लिख के छोड़ दे। ओके, सिंगल लाइन में लिख के छोड़ दे। तो learning process is must for socialization, ये पॉइंट तो समझ आया कि पढ़ाई या शिक्षा बहुत ही जरूरी है किसके लिए, समाजीकरण के लिए। हो गया। Number two, socialization is a process of controlling oneself, keeping in mind the interest और keeping in mind that the interest of society, interest of society. यहाँ पे आधा लिखा गया because यहाँ पे पॉइंट्स और भी आएगा, ऑफ the society mention है नीचे, तो आप उसके लिए क्लियर करेंगे। ठीक है, सोशलाइजेशन क्या है, एक प्रोसेस है, एक प्रक्रिया है, समाजीकरण एक प्रक्रिया है जहाँ पे आपको ये कंट्रोल करता है। ठीक है, आपको कंट्रोल किया जाता है, जैसे आप फील करते हैं ना, आप खुद को ही कंट्रोल कर रहे हैं, बट आप नहीं कंट्रोल कर रहे हैं, आपके माइंड में उस थॉट्स को डाला गया है। सामाजिक और सामाजिक विकास के लिए, सोशल डेवलपमेंट के लिए socialization is important. So socialization process just like a laddu, आप जैसे खाते हो वैसे ये थॉट्स का एक बड़ा सा बॉल जैसा थिंक कर लीजिए, इसको आपके अंदर पूरा डाला जाता है। ठीक है, फिक्स्ड किया जाता है। किसके थ्रू? आप जो बचपन से बुक्स पढ़ के आ रहे हो ना, उसी बुक्स के थ्रू आपको वन बाय वन थॉट्स को आपके अंदर डाला गया। प्लस आप फैमिली से लर्न कर रहे हैं, फैमिली में बहुत सारे स्टेरियोटाइप्स थॉट्स चलते रहते हैं। अभी कहीं पे अगर बिल्ली रास्ता काट दे तो कितना बार बोला जाता है, अरे घर पे रुक के जाओ, ऐसा होगा वैसा होगा। ठीक है, बट मैक्सिमम टाइम आप ट्राई करिए, उसके बाद भी आपकी लाइफ में हर चीज़ ही अच्छा होगा उस दिन, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ऐसा थॉट्स है कि हम लोग मानते हैं ऐसा होता है, तो ये समाज ने बनाया, समाज ने बनाया। Because हमारे जो फोर्थ फादर बोल सकते हैं या फिर हमारे जो पूर्व पुरुष रह गए हैं तो वो लोगों को उतना पता नहीं था, तो वो लॉजिक नहीं समझे हैं, ओनली वो जो थॉट सुन के आए हैं उसी के बेसिस पे वो बोलते हैं, ठीक है। सो Socialization प्रोसेस आपको एक कंट्रोल में रखता है, उसको हम मेंशन कर देते हैं as a self control, because हम समझते हैं कि खुद को हम कंट्रोल करें, बट क्या होता है, समाज हमें कंट्रोल कर रहा है। सो, उसके अकॉर्डिंग हमें सोसाइटी में रहने का अगर इंटरेस्ट है तभी जाके हम सोशल कल्चर्स को फॉलो करते हैं, सोसाइटी में थिंग्स को मेंटेन uh, करते हैं एंड उसी के अकॉर्डिंग खुद को भी चलाते हैं। सो, ये आपके इंटरेस्ट के ऊपर डिपेंड करता है, आपकी इच्छा शक्ति के ऊपर कि आप समाज में रहना चाहते हो कि नहीं, उसके अनुरूप काम करोगे कि नहीं, ठीक है। उसके बाद और एक पॉइंट आता है, इसको मैं समझा दूँगी, उससे पहले ये पॉइंट समझिए। Third point, in socialization the development of self occurs. आपका खुद का सेल्फ, सेल्फ मीन्स खुद का, यहाँ पे ना बहुत सारे टर्म्स आते हैं, that is called self, self esteem, understanding the self, खुद को समझना, what am I, who am I, I am nothing without society, I am nothing without family, I am nothing without our social behaviours. So हमारे पास कुछ भी नहीं है ये सब के बिना। सो, इसको समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। And it is based on three words, that is ego, super ego and ID. ठीक है, आपके अंदर ईगो कितना है, सुपर ईगो क्या है, आईडी कितना है। आप अगर खुद के बारे में बहुत सोचते हैं, ठीक है, खुद के बारे में सोचते हैं एंड खुद आप चाहते हैं कि हर एक चीज आप खुद ही करें, अकेले करें, that is called ego. ठीक है, एंड इतना ईगो इंपॉर्टेंट है फॉर your life achievement, आपके अचीवमेंट के लिए, आपके एम के पूर्ति के लिए, आप जो गोल बनाए हो, लक्ष्य बनाए हो, उसके पूर्ति के लिए ये चाहिए। If you want to carry this ego with other persons, आप चाहते हो इस ईगो को लेके आप दूसरे पर्सन्स के ऊपर भी रोक टोक करो, that is called super ego. Because आप ईगो से भी बढ़ के चल गए, ठीक है, आप ईगो से भी ऊपर उठ गए। अभी इस ईगो को लेके आप किसी के साथ भी अगर लिंक करोगे खुद को, तो वहाँ पे लगेगा कि आप उसको कंट्रोल कर रहे हो, and that is called super ego. उस ईगो को Socialization प्रोसेस में हम बहुत ही ज़्यादा यूज करते हैं। Lot of the person of the society think that they are the leader of the society and they make all the norms and regulation, even if, if they are not working properly, they think that we are not exist in the society also. वो अगर काम नहीं करेंगे हम एग्जिस्ट नहीं करेंगे, वो थिंक कर लेते हैं। ये चीज़ गलत है।
ये सुपर ईगो उनको बताता है, ठीक है। आईडी क्या होता है, यहाँ पे क्या होता है ना, यहाँ पे रोल कंफ्यूजन होता है, because आप थिंक करते हो आप ठीक हो, लोग थिंक करते हो वो भी ठीक है, तो कंफ्यूजन आया, अभी कोई किसी को कंट्रोल नहीं कर पाएगा। तो ये तीन वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है Socialization के लिए, ये आपके बुक में मेंशन नहीं है बट ये एग्जाम्स में आते हैं, तो मैं थॉट्स बताते चलती हूँ। That is ID, super ego, ego, ठीक है, ये टर्म्स को याद रखना है, ठीक है। अभी इसी के बेस्ड पे, ये तीन वर्ड्स के बेस्ड पे ना आपका सेल्फ बनता है, मीन्स आप कौन है, आप सेल्फ एक्चुअलाइजेशन करते हैं, that means actually आप कौन है, आपके अंदर क्या-क्या एलिमेंट्स हैं and how much you are confident in your work और in your behaviour, in your roles, आप उसको समझते हो। आपके रोल्स को निभाने के लिए आप क्या करते हो, आप लोग यहाँ पे अर्थ पे एक्टिंग ही कर रहे हो, because earth is a mega picture, ये मूवी चल रहा है, ये मूवी में हम एक एक पार्ट कर रहे हैं, बस इतना ही है, ठीक है। सो इसके लिए Socialization आपको सेल्फ सिखाता है कि आप कौन है। अगर आपके पास अंडरस्टैंडिंग the self एक बुक आएगा, थर्ड सेम में ए एन यू बच्चे आप लोग पढ़ोगे एंड, uh, जो कुरुक्षेत्र बच्चे वो सेकंड ईयर में पढ़ेंगे अंडरस्टैंडिंग the self, उनका असाइनमेंट्स है, तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे बहुत सारे इन्फॉर्मेशन मिल जाएँगे। ये Socialization के ऊपर ही डिपेंड करता है सारा कुछ। अभी देखिए फोर्थ पॉइंट क्या है, Socialization includes the process of cultural assimilations and cultural transmission. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इंपॉर्टेंट वर्ड्स में है कल्चरल ट्रांसमिशंस। अभी आपके पास आपके कल्चर के बारे में बहुत सारी इंफॉर्मेशंस है, ये कहाँ से आए? फ्रॉम your parents और ग्रैंड पेरेंट्स, आपके जो नाना नानी है या दादा दादी हैं या फिर माता पिता हैं उनसे ही मिले हैं, या अंकल आंट हैं जो भी, उनसे आप इंफॉर्मेशन लिए हैं। Because cultures के अकॉर्डिंग बचपन से आपको तैयार किया जाता है, वैसे अकॉर्डिंग खाना खिलाया जाता है, वैसे आपको घूमने लिया जाता है, पिकनिक करते हो, एटसेट्रा करते हो। सो ये जो आपने सारा फेस्टिवल्स मनाया, सारा कुछ ऑब्जर्व किया, ये सारा चीज़ आपके माइंड में फिक्स्ड हो गया। ये धीरे धीरे होता है, वन बाय वन आप एसिमिलेट करते हो। एसिमिलेट वर्ड आप लोग पहले भी सुन चुके हैं, कहाँ सुने? पियाजे में सुने, पियाजे के कंसेप्ट में आपने सुना है। एक चीज ऑलरेडी आपके पास है एंड उस चीज के साथ आप न्यू चीजों को ऐड कर रहे हो। आपके पास एक चॉकलेट है, आप दस चॉकलेट को ऐड कर लो, तो अभी कितने चॉकलेट्स आ गए? इलेवन। ये बच्चों का कंसेप्ट है, इसी को ही एसिमिलेशन बोलता है। बचपन में ये हम लोग प्लस करने के लिए, एडिशन सीखने के लिए करते थे एंड इसी को ही बोलते हैं आपका एसिमिलेशन। आपके माइंड में आइडियाज भी ऐसे ही आते हैं, आपके अंदर कैरेक्टर्स भी ऐसे ही आते हैं, आप बिहेवियर भी, रोल्स भी ऐसे ही सीखते हैं। आपको एक रोल्स मिला कि आप किसी के मदर बनेंगे, किसी के वाइफ बनेंगे। तो वाइफ नहीं बनेंगे तो मदर भी किसी के नहीं बनेंगे, किसी के सिस्टर नहीं बन पाएँगे, किसी के आप जो भी नीस हो या नेफ्यू हो, आप लोग जो जो है रोल्स प्ले कर रहे हैं ना, ये सब नहीं बनेंगे। तो एक रोल मिलने से आपको मल्टीपल रोल्स उसके साथ एसोसिएट करना पड़ता है या फिर मिलता है। That is called assimilation. Cultural transmission उसी अकॉर्डिंग होता है, कल्चरल एसिमिलेशन सॉरी एसिमिलेशन भी उसी अकॉर्डिंग होता है। कल्चरल ट्रांसमिशन आपके समाज में जो संस्कृति है वो आपके द्वारा किसको जाएँगे, आपके बच्चों को जाएँगे, अभी आपके बच्चों के थ्रू उनके बच्चों को जाएँगे, ऐसे ही करके चलते रहते हैं। एंड उनके अंदर बिहेवियर या गुण आपके थ्रू ही जाता है। आप जो जो बोलते हैं वो बचपन से सुनते रहता है, सुन के ही वो सीखता है। इतना है। Last point, socialization is linked with the norms and value of society. Specially socialization का मेन मोटो क्या है, एम क्या है, मैं बताती हूँ। ये आपको सोशल रोल्स करने के लिए सिखाता है, ये आपको सोसाइटी में नॉर्म्स मानने के लिए बाउंड करता है। That means just like a miniature society schools है या फिर फैमिली तो सबसे इंपॉर्टेंट है। फैमिली को हम सोसाइटी नहीं बोल सकते, बट स्कूल को हम सोसाइटी बोल सकते हैं। सो इन your school, जब आप स्कूल जाते थे क्या करते थे, स्कूल में 11 बजे एंटर करना है या 10 बजे एंटर करना है, तो फर्स्ट नॉर्म्स आपने यहाँ पे माना, रूल्स यहाँ पे मान लिए। इसके बाद क्लासेस को अटेंड करना है प्रॉपरली, खाना खाना है, फिर से क्लास करना है, गेम करना है, फिर घर जाना है, ऐसे मानते थे। हर एक डेकोरम को आप मानते थे। तो डेकोरम क्या रहता है, आपका शासन, जो आपका स्कूल का शासन नियम रहता है, रूल्स लॉज रेगुलेशन जो भी बोलते हैं, वो सब आपने माना। तो वैसे सोसाइटी में भी जो वैल्यूज हैं, सोसाइटी में समाज का जो गुण है, समाज में जो रूल्स हैं, उसको यहाँ पे हम लिंक करते हैं सोशलाइजेशन के लिए। हो गया, इतना क्लियर है? यस और नो, फटाफट बोलिए। ओके चलिए, यहाँ पे कुछ पॉइंट्स एक्स्ट्रा है, ये आपके बुक में नहीं है, फिर भी मैं समझा रही हूँ because इसको थोड़ा सा चेंज करके आपके बुक में मेंशन्ड है, तो यहाँ पे शॉर्ट में मैं दी हूँ, एक्स्ट्रा है। सोशलाइजेशन और दैट इज सोशल agencies. अभी सोशल agencies में हम एंटर करेंगे, उससे पहले और भी पॉइंट्स हैं बताऊंगी, बट ये सुन लीजिए। So there are two types of agencies. यहाँ पे agencies, जैसे आप एजेंसी भी बोल सकते हैं हिंदी में, कोई प्रॉब्लम नहीं है, दिक्कत नहीं है। आप इसको बोल सकते हैं कि agencies को हम बोलते हैं कि विभिन्न साधन, साधन बोल सकते हैं, कौन से उपाय में चल रहे हैं या फिर कौन से agencies हैं। यहाँ पे एजेंसी को आपके बुक में, हिंदी बुक में साधन है, बट एजेंसी लिखे तो बेटर रहेगा, because साधन मीन्स आपको कोई एक्स्ट्रा चीज़ मिल गया उसको भी साधन बोलते हैं। जीने के लिए जीविका निर्वाह साधन ऐसे यूज़ किया जाता है हिंदी में बहुत ज़्यादा, तो वैसा यूज़ नहीं करिए, प्रॉपर नहीं होगा, एजेंसी लिखे, एजेंसी बेटर है, ठीक है। सो सोशल एजेंसी समाज समाजीकरण के लिए जो agencies चाहिए। अभी कौन से agencies है? दो टाइप के agencies होता है, एक होता है फॉर्मल, एक होता है इनफॉर्मल। फॉर्मल मीन्स जहाँ पे रेगुलेशंस रहते हैं, रूल्स रहते हैं एंड वहाँ पे एक पर्टिकुलर रूल्स को सबको फॉलो करना पड़ता है। मीन्स आपको दस बजे आना है तो पर्टिकुलर दस बजे ही आना है। बट इनफॉर्मल में क्या होता है, आपको यहाँ पे पर्टिकुलर रूल एक ही टाइम में सबको फॉलो नहीं करना है। आप लोग जब भी आओ बट आपको धीरे धीरे करके फॉलो करना है, एक साथ नहीं फॉलो करना है। इसका कोई डेकोरम नहीं है, इतना जल्दी आपको फॉलो नहीं करना है। सो, यहाँ पे first thing, these are setup by society. Formal क्या होता है, ये सेटअप होता है सोसाइटी के थ्रू, सोसाइटी के through with the objectives of transmission in organised way. यहाँ पे जो भी चीज नियम होंगे ना, जो भी इसके गुण होंगे, छोटे-छोटे इकाई होंगे, यूनिट एलिमेंट्स होंगे, these are organised, already organised है एंड एक के बाद एक सबको ऐसे सेम अमाउंट में ट्रांसफर होता है। जैसे मैं आपको पढ़ा रही हूँ, ये अभी ऑर्गेनाइज्ड है, ये अभी ऑर्गेनाइज्ड है because आप एक पर्टिकुलर कॉलेज के लिए पर्टिकुलर सब्जेक्ट्स को पढ़ रहे हैं, ठीक है, एक ट्रेनिंग के लिए, तो ये सब्जेक्ट सबको एट ए टाइम एक ही अमाउंट का वैल्यू दे रहा है, ठीक है। तो ये हो गया आपका फॉर्मल, जहाँ पे हर एक चीज ऑर्गेनाइज्ड होता है। जैसे कि एग्जाम्पल्स देखिए, स्कूल है, टेंपल है, गुरुद्वारा, लाइब्रेरीज एंड आर्य समाज। यहाँ पे स्कूल आपको समझ आया, स्कूल में नियम होते हैं, टेंपल में भी नियम होते हैं, मंदिरों में भी नियम होती हैं, गुरुद्वारा में भी नियम होती हैं। कौन से नियम? अभी भगवान को नहीं नहीं बहस नहीं करते। आ गया, आ गया, अभी आया, अभी आया तो हाँ, अच्छा। वो आपके बैच में इतने सारे स्टूडेंट हैं जो क्लास अटेंड नहीं कर रहे हैं एंड मुझे सुबह से आज कॉल कर रहे हैं, तो वो दिक्कत हो रहा है। कोई प्रॉब्लम नहीं, चले। So schools, temples, gurdwara, libraries and Arya Samaj. अभी आपको लाइब्रेरीज में भी पता है कुछ रूल्स रहते हैं, वहाँ पे तो हम पिन ड्रॉप साइलेंट करते हैं, that means वहाँ पे हम बोल भी नहीं सकते, धीरे बोलना रहता है। स्कूल्स में भी उनका डेकोरम रहता है, मतलब उसका शासन है। अभी टेम्पल, गुरुद्वारा एंड आर्य समाज क्यों इंपॉर्टेंट है? Because पहले के टाइम पे ancient period, in ancient period अगर हिस्ट्री देखेंगे ना, तो उस पीरियड में क्या होता था, गुरुद्वारा से ही स्टार्ट हुआ था। गुरुद्वारा या फिर आर्य समाज या टेम्पल्स ऐसे आश्रम जैसे बने रहते थे साइड साइड में, एंड वहाँ पे पढ़ाई होता था, स्टडी किया जाता था। एंड सबसे पहले जो स्टार्ट हुआ था वो तो होता है आपका गुरुकुल सिस्टम। ये गुरुकुल सिस्टम में प्रत्येक एक हिंदी वर्ड है निष्ठा, निष्ठा, नीति नियम निष्ठा, ये न का सारा आ गया। जस्ट लाइक हम जो शासन बोल रहे हैं, डेकोरम बोल रहे हैं, उसी को ही हिंदी में बोला गया, ठीक है। सो ये टेम्पल्स, गुरुद्वारा, आर्य समाज में ऐसे ही चीजों को फॉलो करते थे। एंड गुरु जो बोलते थे, guru is a master leader, वो जो बोलेंगे उनको फॉलो करना रहता था। इसलिए यहाँ पे नियम को हमने ज्यादा फोकस किया, इसको फॉर्मल में रखा, इनफॉर्मल नहीं है।
अभी इनफॉर्मल में क्या आता है देखिए, इनफॉर्मल में है ये अनऑर्गेनाइज्ड वे में प्रेजेंट होगा। इसमें भी नियम है, इसमें भी सब कुछ है, बट अनऑर्गेनाइज्ड। अभी आप जब घर पे रहते हैं, हर एक चीज संभाल के रखते हैं, हर एक दिन सुबह सेम टाइम पे उठते हैं? नहीं, कभी हमें जरूरत पड़ा तो हम दस बजे तक भी उठते हैं, कभी हमें जरूरत पड़ा तो छः बजे भी उठना पड़ता है। काम कभी हम करते हैं तो कभी कोई और फैमिली मेंबर कर लेता है। ऐसे आपको रूल्स कभी-कभी मानना पड़ता है, हर दिन एक ही टाइप के रूल्स मानना नहीं पड़ता, वहाँ पे एक ही टाइप का खाना नहीं खाना पड़ता या फिर एक ही टाइप के कपड़े भी नहीं पहनना पड़ता। बट स्कूल्स में, मंदिर में जब भी आप जाते हो तो उस टाइम पीरियड में क्या होता था, एंशिएंट पीरियड में पहले तो गुरुद्वारा, आर्य समाज टेम्पल्स में प्रॉपर कपड़े में जाना पड़ता था, जो कपड़े इक्वल हो, जहाँ पे जो क्लासेस, सोशल क्लासेस है ना, वो ना दिखे, ठीक है। बट इनफॉर्मल सिस्टम में आपको पता भी नहीं चलेगा कि आ, मतलब ये ऑर्गेनाइज्ड है, इनऑर्गेनाइज्ड है, because हम बोलते हैं इनऑर्गेनाइज्ड बोल रहे, सॉरी अनऑर्गेनाइज्ड है। That means यहाँ पे कोई ऐसा सिस्टम नहीं है, कोई रूल्स नहीं है, रूल्स को रखा गया है बट कोई मानते नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे प्रॉपरली प्ले ग्राउंड में जो लोग खेलने जाते हैं, कभी बच्चे खेलने गए तो एक जैसे एज के होते हैं क्या? नहीं, सेम एज के कभी नहीं होते, दूसरे दूसरे एज के भी होते हैं। फैमिली में भी सबका ब्लड रिलेशंस है एंड उनको डेफिनेट रूल्स फॉलो नहीं करना पड़ता। हाँ, सबको मानते हैं, रेस्पेक्ट करते हैं, डेफिनेट रूल्स फॉलो नहीं करना। इंस्टीट्यूशंस में जैसे कि आप अभी कौन से इंस्टीट्यूशन से हैं, पढ़ रहे हैं, that is Vinayak education institution जो भी है, वहाँ से अभी देखिए सबका रूल्स अलग अलग आए। क्या रूल्स है वहाँ पे आपको मेंशन किया गया कि आपको एडमिशन इस पीरियड में लेना है, बट सबका एडमिशन अलग अलग डेट पे हुआ है, राइट, ऐसा गया। बट आप अगर आप कॉलेज में डायरेक्ट एडमिशन करते तो क्या होता, एक ही टाइम पे होता, या फिर आपको एक प्रॉपर टाइम पे बोला गया कि इस टाइम पे आइए, तो आप क्या यूनिफॉर्म बनाए, पर्टिकुलर यूनिफॉर्म है क्या इंस्टीट्यूशन में पढ़ने के लिए? नहीं। सो प्रॉपर वे से यहाँ पे रेगुलेशन या रूल्स नहीं है, सो इस वजह से ये इनफॉर्मल है, ठीक है। फॉर्मल इनफॉर्मल सेकेंड ईयर के पार्ट में भी है, बहुत सारी चीज़ों में सेकेंड ईयर में भी है। इतना हो गया। इतने के बाद अभी प्रोसेस करना है। प्रोसेस में मैंने क्या बोला, first that is a imitation, मतलब अनुकरण करना। आप किसी को देख के कॉपी करेंगे। तो पहला चीज कहाँ से स्टार्ट हुआ, बायोलॉजिकल स्ट्रक्चर। आप अगर बॉय हैं, क्यों आप अपने पापा को आप वैसे कॉपी करते हैं, क्यों मदर को कॉपी नहीं करते? Because जब आप एक साल के भी हो जाते हो तभी से आपको सोसाइटी ने क्या बताया, तुम बॉय हो, तुम्हारा कैरेक्टर है, तुमको ऐसे चलना चाहिए, तुम्हारे पापा जैसा बनो। ऐसा जो वर्ड्स आते हैं ना, ये आपके जेंडर आइडेंटिटी को फिक्स्ड करता है। जेंडर आइडेंटिटी, जो लिंग भेद है उसको वो पहले क्या करता है, मेजर करता है। आफ्टर that उसके हिसाब से आपको कैरेक्टर देता है, आपका आइडेंटिटी ये है, आपका परिचय ये है, ठीक है, उसके हिसाब से ये स्टार्ट होता है। इसलिए इसे हम इमिटेशन की जगह पे बायोलॉजिकल स्ट्रक्चर भी लिख सकते हैं कि हमारा बॉडी का स्ट्रक्चर जो है, हमारे अंदर जो सेक्स है, उसी के अकॉर्डिंग हम कैरेक्टर करेंगे। अभी फर्स्ट हो गया। Second, a newly born baby transform into a human under the condition of और under the condition of group life. Group life, आप जब भी एक छोटे बच्चे थे तो छोटे बच्चों को हम अकेले तो नहीं छोड़ते, हमेशा किसी ना किसी के पास छोड़ते हैं। That means always वो क्या फॉलो किया, ग्रुप लाइफ, एक साथ रहना, ठीक है, एकत्रीकरण हम बोल सकते हैं, एक साथ रहना, मिलजुल के रहना। तो उसी कंडीशन में वो बड़ा होता है, ह्यूमन का डेवलपमेंट होता है, then उसका ग्रोथ एक प्रॉपर वे से चलता है। अगर कोई एक बच्चा चाइल्ड लेबर है एंड उसके घर में खाने पीने को नहीं है तो वो तो बाहर जा रहा है, तो वो क्या लर्न करेगा, उसका कैरेक्टर एंड एक नॉर्मल बच्चा का कैरेक्टर के अंदर बहुत सारा डिफरेंसेस आता है। इसी वजह से एक बच्चा स्कूल जा रहा है, एक बच्चा खेलने जा रहा है, सब कर रहा है, बट उसे घर पे ग्रुप लाइफ नहीं मिला, तो उसके वजह से उसमें बदलाव आता है। तो that is called socialization. Socialization के अकॉर्डिंग अगेन फैमिलीज टू टाइप्स के होते हैं। एक फैमिली होता है जो न्यूक्लियर फैमिली, छोटा फैमिली, जहाँ पे तीन या चार पर्सन्स रहते हैं, हस्बैंड वाइफ बच्चे ऐसे होंगे। एंड और एक होता है बिग फैमिली और ग्रुप फैमिली बोल सकते हैं, जहाँ पे हर कोई रहेगा, जहाँ पे रिलेशनशिप बहुत सारा है, एक पूरा फील होगा कि यहाँ पे बहुत सारे मल्टीपल पर्सन्स हैं, that means बीस तीस लोग एक साथ रहेंगे, ऐसे भी बड़े बड़े फैमिलीज होते हैं। तो वो सारा यहाँ से हम लर्न करते हैं। Then number three क्या आता है, कन्फ्लिक्ट्स इन्वॉल्व इन सोशलाइजेशन। अभी सोशलाइजेशन में भी ना बायसेस हैं, that is called झगड़े बोल सकते हैं हम हिंदी में। क्या यहाँ पे अलग अलग बहुत सारी चीजें होते हैं। एक चीज है कि आपको इस रूल को फॉलो करना है, बट आपके कुछ दोस्त आएंगे नहीं मैं नेगेटिव में जाऊंगा, पॉजिटिव में मैं जाऊंगा ही नहीं। तो ये हो गया अलग अलग चीज़ है। आप एक चीज़ का सोच रहे हैं, समाज में जो अच्छा चीज़ है आप उधर फॉलो कर रहे हैं, जो समाज में बुरा चीज़ है आपके दोस्त फॉलो कर रहे हैं, तो ये आप दोनों अलग अलग रास्ते में चल गए। तो इसे बोलते हैं कन्फ्लिक्ट्स, मतलब आपके मत पे भेद आया, मताभेद बोलते हैं इसको। मतलब आप जो थिंक कर रहे हो, ओपिनियंस है, तो आपका अलग अलग ओपिनियंस आ रहा है। ओके, ये हो गया कन्फ्लिक्ट्स। अभी socialization is not a passive process, ये पैसिव प्रोसेस नहीं है। अभी पैसिव क्या बोल सकते हैं, मतलब इसमें शक्ति नहीं चाहिए, इसे बोला गया था कि पैसिव। अगर किसी प्रक्रिया में शक्ति नहीं चाहिए होता है या फिर आभ्यंतरीण शक्ति नहीं आप बोल सकते हो, आपके अंतर्निहित मतलब आपके बॉडी के अंदर जो शक्ति है, एनर्जी है, ऊर्जा है, वो नहीं चाहिए, then आप क्या बोलोगे कि ये नहीं चाहिए मतलब हमें सोचना नहीं पड़ रहा है, अगर आपके बॉडी का सारा रिएक्शन बाहर से कंट्रोल हो रहा है तो ये क्या हो गया? बहिर्गत या बाह्यंतरीन। सो बाह्य शक्ति या फिर आप बोल सकते हैं बाह्य शक्ति, तो वो आपको कंट्रोल करा, आउटर एनर्जी कंट्रोल you और योर कैरेक्टरिस्टिक्स, then ये होता है कि ये एक्टिव प्रोसेस है। पैसिव प्रोसेस, कहीं पे अगर ऊर्जा चाहिए, एनर्जी चाहिए तो वो एक्टिव प्रोसेस होता है, अगर नहीं चाहिए वो पैसिव प्रोसेस होता है, ठीक है। सो यहाँ पे socialization is not a passive process, ये एक पैसिव प्रोसेस नहीं है, ये हमेशा हमें इन्वॉल्व करता है अपने रिएक्शन में एंड हमें बहुत सारा स्टिमुली देता है, हमें बहुत सारा जस्ट लाइक बूस्टिंग करता है ना, हमें खींचते रहता है कि इधर चलो उधर चलो उधर चलो, उसके थॉट्स ही ऐसे हैं, ठीक है। अभी देखिए next, <clears throat> universality of socialization process. अभी यूनिवर्सलिटी मीन्स पूरे यूनिवर्स में ऐसे ही चल रहा है, समाजीकरण ऐसे ही चलते रहता है हर एक जगह पे। जो ऐसे कम्युनिटी, अ, यहाँ पे है ना, ह्यूमंस के अंदर है, वैसे एनिमल्स के अंदर भी है, बर्ड्स के अंदर भी, भी है, सबके अंदर है, कीड़े मकोड़े के अंदर भी, भी है। सारे कस्टम्स अलग अलग है, उनके रूल्स अलग अलग हैं, बट सबके लिए ऐसे ही कम्युनिटी सोशलाइजेशन बनता है। Next, socialization occurs on the basis of learning. ये लर्निंग के अकॉर्डिंग होगा, जैसे आप सीखते हैं उसी के हिसाब से आप करेंगे। हो गया ये पॉइंट्स यहाँ तक मैंने बोला था कंपलसरी पॉइंट्स, ठीक है, कंपलसरी पॉइंट्स। इसके बाद मैं आपको और कुछ पॉइंट्स दिखा दूँ, जो जो चीज़ें अभी पढ़ा है वही लिखी हूँ, इंग्लिश में लिखी हूँ, बट मैं फिर से आपको रिपीट कर दूँगी। सो स्टेजेस ऑफ सोशलाइजेशन अभी तक हमने नहीं पढ़ा था, प्रोसेस पढ़ा हमने, अ, उसके फॉर्मल इनफॉर्मल वे से पढ़ा एंड, अ, जो जो, अ, प्रोसेस के अकॉर्डिंग होना चाहिए वो सब किया, बाकी ये प्रोसेस नहीं पढ़ा, ये स्टेजेस नहीं पढ़ा। तो ये स्टेजेस ऑफ सोशलाइजेशन में कितने स्टेजेस हैं? फर्स्ट, जैसे देखिए पियाजे का कंसेप्ट आपने पढ़ा था ना, पियाजे के कंसेप्ट में जैसा था वैसे ही है। अच्छा, ये थोड़ा क्लियर नहीं है। स्टेज, ओरल स्टेज का मतलब ही होता है यहाँ पे आप लैंग्वेज लर्न कर रहे हैं। तो लैंग्वेज जब लर्न करते हैं ना, तो कहाँ से लर्न करते हैं? For the first time we can learn language from our family. Family members के अंदर सबसे पहला कहाँ से सीखते हैं? मदर से। सो मदर से या फादर से आप लैंग्वेज यहाँ पे लर्न करते हैं, माता पिता से आप लैंग्वेज लर्न करते हैं। So that is very important stage and ये प्राइमरी स्टेज सबके लाइफ में आ चुका है, सबके लाइफ में हो चुका है, because ये चार स्टेज अगर आपने कंप्लीट नहीं किया आप इतने बड़े हो नहीं सकते। ओके, सो उसके बाद नेक्स्ट होता है और कौन-कौन चीज़ आपको हेल्प करता है, जैसे कि छोटे जब भी रहते हैं आप, अ, मम्मी जहाँ जहाँ जाती है आपको ले जाती है, चर्च जाते हो, अगर आप क्रिश्चियन हो चर्च जाएँगे, आप मंदिर जाएँगे, या फिर आप कोई भी फेस्टिवल में जा रहे हैं तो वहाँ से भी आप बहुत कुछ लर्न करें, because वो भी आपको इन्फ्लुएंस कर रहा है। तो उसके बाद देखिए यहाँ पे मैंने एज मेंशन किया one to five year stage के लिए। देन नेक्स्ट मेंशन है आपका क्या, सोशल डेवलपमेंट। सोशल डेवलपमेंट, अभी सोशल डेवलपमेंट क्या है? सामाजिक विकास। Social development already, uh, you have study ना, आपने पढ़ा हुआ है कि सोशल डेवलपमेंट मीन्स होता है सामाजिक विकास। अभी सामाजिक विकास को क्या बोल सकते हैं? ओरल का ऑपोजिट होता है एनल।
ठीक है, इसको बोला जाता है गुदा अवस्था। That means आप बोल सकते हैं जैसे आदि और अंत होता है, शरीर के भी दो भाग है, ठीक है। हम दो भाग बोलने से होते हैं हमारे पैर आ जाते हैं, बट पैर नहीं, ये जो आपका सिटिंग पोर्शन है जहाँ पे आप बैठे हो ना, उस चीज को हम बोलते हैं क्या, एनल पोर्शन, ठीक है। अभी आपका मुँह बात कर रहा है तो ये हो गया ओरल पोर्शन। सो ओरल से एनल तक मीन्स आदि से अंत बोल सकते हैं, या फिर आप बोल सकते हैं अगर वो था मौखिक अवस्था, ये गुदा अवस्था है। तो यहाँ पे क्या होता है ना, आप बाहर निकलते हैं, आप घर से बहुत कुछ लर्न कर चुके हैं, अभी बाहर निकलेंगे। That means आप फाइव टू सिक्स ईयर्स के हैं, तो अभी के बच्चे फाइव टू सिक्स ईयर्स में कहाँ जाते हैं, स्कूल्स। स्कूल्स में वो पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं, सब कुछ लर्न करना स्टार्ट कर देते हैं। तो वहाँ से वो अपने पड़ोसी से या घर वालों से निकल के, आसपास के एनवायरनमेंट से निकल के थोड़ा बाहर निकलते हैं, जहाँ पे वो बहुत सारे रिलीजियस कल्चर्स को सीखते हैं, बहुत सारे प्रोग्राम्स में पार्टिसिपेट करते हैं and mixed with them. That means जैसे कि अ, हमारे दोस्त होते थे ना, <coughs> हमारे दोस्त यहाँ पे मुस्लिम हो सकते हैं या फिर क्रिश्चियन हो सकते हैं या फिर पंजाबी हो सकते हैं, जैनिज्म के हो सकते हैं। तो इतने जो लैंग्वेज वेराइटीज कहाँ पे मिलेंगे, स्कूल्स पे मिलेंगे, तो वहाँ पे हम लर्न करेंगे। ये स्टेज कहाँ से स्टार्ट हुआ, सिक्स ईयर से स्टार्ट हुआ एंड ये चलेगा कब तक, ये पूरा इलेवन ईयर्स तक चलेगा, इलेवन ईयर्स तक ये कंटिन्यू होगा, ठीक है। अभी देखिए, अभी नेक्स्ट आता है थर्ड स्टेज। अभी थर्ड स्टेज में क्या आता है, प्रत्याशित समाजीकरण। प्रत्याशित समाजीकरण को बोलते हैं एंटिसिपेटरी Socialization. एंटिसिपेटरी Socialization आपके कॉपी में भी आप ऐसे ही लिखेंगे, जैसे मैंने लिखा है वैसे ही लिखना है, ठीक है। एंटिसिपेटरी Socialization, यहाँ पे पार्टिसिपेंट्स और चिल्ड्रन जो रहेंगे वो लर्न्स क्या करेंगे, aspirations about the future goal, sorry future goals, sorry sorry future goals. Future goals के लिए आपका जो लक्ष्य है, आपको जो प्राप्त करना है, that means whatever you can और you want to achieve in your future, उसके लिए जो गुण चाहिए, जो वैल्यूज चाहिए, वो लर्न करेंगे आप, वो सीखेंगे, क्योंकि आपको अभी आ रहा है, समझ आ रहा है कि ये सोसाइटी है, यहाँ पे हमें ये ये चीज़ सीखने को मिला, इसके बाद हम बड़े हो रहे हैं तो हमें बाहर के लिए जाना है, बाहर दुनिया में जाना है एंड वहाँ से बहुत कुछ लर्न करना है। तो इसके लिए ना बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होता है बोलिए, जेंडर सेपरेशन। क्योंकि आप बहुत बड़े हो चुके हैं, इस एज में आपको सीखने को मिलता है कि आपका लिंग भेद हो चुका है, that means gender separation, मतलब मैं गर्ल हूँ, आप बॉय हैं, ऐसे आपको पता चल गया है एंड उसी के अकॉर्डिंग आपका गुण विकास हो रहा है, that means characteristics develop हो रहे हैं, रोल्स डेवलप हो रहे हैं। तो इसको कौन सा स्टेज बोला जाता है पता है, लेटेंसी स्टेज। लेटेंसी स्टेज और अंतर्हित, that is called अंतर्निहित, अंतर्निहित को हम अंतर्हित बोल देते हैं। अंतर्हित अवस्था, आपके अंदर जो चीज छुपा हुआ था वो चीज क्या हो गया, थोड़ा सा एक्सप्लोर हो गया। That means वो आपको अभी शो हो रहा है। That is called, आप टीन एज पे आ रहे हैं तो आपका बॉडी में डेवलपमेंट हो रहा है, ठीक है। इलेवन ट्वेल्व ईयर्स में आपका डेवलपमेंट स्टार्ट हो जाता है। मैंने पहले भी आपको बताया था ये, ये चीज़ बायोलॉजिकल है, ये डेवलप्ड होना स्टार्ट करे, उसी से ही आपका लिंग भेद हो जाता है। That means gender discrimination start होता है। Gender and sex is totally different, totally different concept, because sex आपको ये बताता है आप बॉय हैं कि गर्ल, ये आपके सेक्सुअल पार्ट से डिसाइड होता है। बट जेंडर आपको रोल्स बताता है, आपके सेक्सुअल पार्ट के अकॉर्डिंग आपके बॉडी के डेवलपमेंट जो होता है ना, उसी हिसाब से आपका जेंडर आइडेंटिटी फिक्स्ड होता है। अगर बचपन में आपको कोई बताता ही नहीं कि आप बॉय हैं या आप गर्ल हैं, तो आपका ये विकास होता ही नहीं। आप एक इंसान जैसे रहते हैं एंड आपको बोला जाता है गर्ल्स, अ, मिट्टी भी काटते हैं, आप घर भी बनाते हैं, सारा कुछ करते हैं, तो गर्ल्स भी वो काम करती हैं। बॉयज घर का काम भी करते हैं, कुकिंग करते हैं, घर साफ भी करते हैं, ये भी बताया जाता है, तो वो बताया जाता, वो भी चलता। तो ऐसे रोल्स हमने ही डिसाइड किया है, हमारे सोसाइटी ने ही डिसाइड किया। तो ये हो गया प्रत्याशित समाजीकरण, that is called anticipatory socialization. Last stage में आते हैं, that is called पुनः समाजीकरण। ये पुनः समाजीकरण है। पुनः समाजीकरण में क्या होता है, ये किशोरावस्था में होगा, that is called adolescence period में। ये बोला जाता है रीसोशलाइजेशन। पहले भी मैंने पढ़ाया रीसोशलाइजेशन, वही है। Here children participant, childrens और participants learn new behaviour to adjust with the society. अभी जैसे जैसे आप बड़े हो रहे हैं ना, 12 से 21 साल में, तो आपके साथ बहुत सारे चेंजेस आएंगे। In between the 12 to 21 years age आपके अंदर ना बहुत सारे चेंजेस आएंगे। ये चेंजेस आपको डिसाइड करता है कि आपको बड़े होके क्या बनना है, आपको कौन सा कैरेक्टर लेना है, आपको कौन सा चीज़ अच्छा लगता है, आपको मदर अच्छा लगती है कि, अ, फादर का कैरेक्टर अच्छा लगता है, तो आप वैसे बनने को ट्राई करते हो। आप फैमिली से अलग रहना चाहते हो, एक साथ रहना चाहते हो, इसी टाइम पे आप डिसाइड करते हो। इसलिए न्यू कैरेक्टर्स आते हैं एंड न्यू कैरेक्टर्स के अकॉर्डिंग आप सोसाइटी में एडजस्ट करते हैं। तो इसको क्या बोलते हैं, पुनः समाजीकरण और रीसोशलाइजेशन, ठीक है, रीसोशलाइजेशन, ठीक है। हिंदी बच्चे I hope इतना इंग्लिश तो आप लोग ट्रांसलेट कर लेंगे, because छोटे-छोटे पॉइंट्स हैं, जितना समझाए प्लीज़ ट्रांसलेट कर लीजिएगा। अदरवाइज आपके बुक में है, आपको मार्किंग करके मैं कल दूंगी, बट आपके बुक में थोड़ा-थोड़ा ज़्यादा है, इसलिए मैंने यहाँ पे इसलिए बोला कि आप ट्रांसलेट कर लीजिए, मैं तो समझा दी, ये थोड़ा सा है, ट्रांसलेट कर लीजिएगा, बेटर रहेगा। उसके बाद देखिए एम्स ऑफ सोशलाइजेशन, क्या एम्स होते हैं सोशलाइजेशन के, ठीक है, चार ही एम्स हैं, ज़्यादा एम्स नहीं है। पहला तो टू टीच।
Perform of social roles, perform की जगह पे एफ ओ आर हो गया है, प्लीज एम को अटैच कर दीजिए, ऐड कर दीजिएगा। Performer to teach perform of social roles, आपको सिखाया जा रहा है कि कैसे परफॉर्म करना है सोशल रोल्स को। Number two, to create and develop skills in individual. Individual means व्यक्तिगत, हर एक पर्सन को हम लोग पर्सनालिटी मीन्स व्यक्तित्व बोलते थे, वैसे यहाँ पे इंडिविजुअल्स को हम क्या कर रहे हैं, लर्न करवा रहे हैं या क्रिएट कर रहे हैं उनमें कि तुम भी डेवलप करो या क्रिएट करो अपने स्किल्स को, अपने एबिलिटीज को, आपका क्या गुण है उसको निकालो, आप कौन से काम में अच्छे हो उसको विकसित करो। अभी number three, inculcate inculcates basic discipline in individual from socialization. Socialization के अनुसार, that is socialisation के मुताबिक और अकॉर्डिंग टू सोशलाइजेशन आपके अंदर एक डिसिप्लिन होना चाहिए। डिसिप्लिन डजेंट मीन कि आपको चुपचाप रहना है, पिन ड्रॉप साइलेंट में रहना है, ऐसा नहीं। एक सीक्वेंस्ड ऑर्गेनाइज्ड वे में आपका लाइफ अगर प्रेजेंट है, that is called discipline. आपके लाइफ अगर एक संक्षिप्त परिमाण में रहेगा ये नहीं बोल रही हूँ, अगर बहुत ही अच्छे से प्रेजेंट है, that means एक के बाद एक आपके लाइफ में बहुत कुछ अच्छा हो रहा है, आप अपने लाइफ में क्या-क्या करना चाहते हैं सब कुछ डिसाइडेड है, आप फॉलो कर रहे हैं अपने रूल्स को, तब उसको बोलते हैं हम लोग डिसिप्लिन। ठीक है, आपको बेसिक डिसिप्लिन कौन सिखाता है या बच्चों के अंदर, इंडिविजुअल्स के अंदर कौन डालता है, सोशलाइजेशन प्रोसेस डालता है। ठीक है, अभी last point, to fulfil desires and aspiration of individual. लोगों के डिजायर्स, अभी मेरा कुछ डिजायर है कि मुझे ये बनना था, सो ये डिजायर और उसके अकॉर्डिंग, उसी वर्क के अकॉर्डिंग जो वैल्यूज होते हैं उसको अगर सिखाया जाए आपको, तो ये भी सोशलाइजेशन प्रोसेस से सिखाता है। ठीक है, क्लियर है? इतना क्लियर है? Aim of socialization, stages of socialization. हाँ बोलिए, ये जो पॉइंट्स है देखिए, ये कौन सा पेज मेंशन है बताइए, यहाँ पे टू लिखा गया ना, टू है ना, सो यहाँ पे थ्री नंबर में उसको ऐड करना है। ठीक है, हाँ हाँ उसी को नहीं, हिंदी वाला नहीं लिखना है, बट हिंदी वाला अगर लिख के रखते हैं ब्रैकेट में मैंने सिर्फ नाम लिखा है ना उसको, हिंदी वाला पूरा नहीं लिखना है, जो जो सिर्फ पेज में है, एक पेज में है उसको लिख के रखिए। ठीक है, ओके चलिए, ओके। सो यहाँ पे फैमिली स्टार्ट होता है। फैमिली एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एंड मैक्सिमम आपके बुक में ना चार पाँच पेज लिखा गया है, उतना नहीं चाहिए, इतना कंसेप्ट लिख दिया ना हमने तो अभी सारा प्रोसेस तो पता है कि सोशलाइजेशन कैसे होगा, क्या होगा, नहीं होगा, प्राइमरी क्या है, सब कुछ पता है। अभी फैमिली का रोल किस किस चीज़ में है, कौन सा डेवलपमेंट होता है, उस अकॉर्डिंग हम दो पेज ओनली मेंशन करेंगे। तो कितना है मैक्सिमम से मैक्सिमम देखिए, यहाँ पे कैरेक्टरिस्टिक्स है, ये पेज है, agencies है, बस मेंटल डेवलपमेंट हो गए, ये टोटल हो गया आपका मोरल डेवलपमेंट। ये तो तीन चार पेज मैंने लिख दिया, बहुत लिख दिया।
बहुत ज़्यादा हो गया, उसमें से कुछ पॉइंट्स को आप स्किप कर सकते हैं, बट बहुत ईजी लाइंस में। याद रखिए, अभी के लिए नोट्स में लिखिए, एग्जाम में जैसे क्वेश्चंस आएंगे वैसे। अगर ऑनलाइन क्वेश्चंस आता है, ऑनलाइन हुआ तो मैं आपको बता दूंगी क्या प्रॉब्लम है क्या नहीं, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग भी हम डिस्कस करेंगे अगर उसके अकॉर्डिंग कुछ आता है पॉइंट्स, ठीक है। ये डिपेंड करता है कि आपको इस बार कौन से टाइप के क्वेश्चन में वो डाल रहे हैं, that means online डालेंगे, ऑफलाइन डालेंगे, या फिर क्वेश्चन पैटर्न चेंज होगा, इसके सिलेबस के अकॉर्डिंग हम चलेंगे, ठीक है। अभी पहले तो फैमिली देखते हैं। Family is the smallest unit. अभी मैंने कितने टाइप के फैमिली बताए, दो टाइप के, एक होता है न्यूक्लियर फैमिली, दूसरा होता है आपका बिगर फैमिली। जैसे कि हम है ना, अभी हम आ, अपने फैमिली को अगर देखते हैं तो कितने हैं, तीन लोग हम लोग हैं, सो तीन हो गए, तीन या चार हो गए, मैक्सिमम टू मैक्सिमम थ्री और फोर, तो that is called nuclear family. अगर इसमें और भी ज़्यादा मेंबर्स आ गए, ट्वेंटी थर्टी मेंबर्स आ गए, तो ये हो गया बिगर फैमिली, ठीक है। अभी family is the smallest unit of the state, कोई भी स्टेट का, जगह का, ठीक है, ये क्या होता है, स्मॉलेस्ट यूनिट, सबसे छोटा इकाई, आपके सबसे छोटे इकाई में आप पकड़ते हो फैमिली को, परिवार को। अभी परिवार को आप क्या करेंगे, फर्स्ट स्मॉल होता है, उसके बाद अगर सोसाइटी में परिवार को ज्वाइन करो ना तो एक बिग सोसाइटी बनता है। सोसाइटी कैसे बनता है, छोटे छोटे फैमिलीज को आप ज्वाइन करना स्टार्ट करो, ठीक है, वो ग्रुप बन जाएगा। अभी इतने सारे ग्रुप्स कम्युनिटी में कन्वर्ट हो गए, because कैसे फैमिलीज बनते हैं, एक ही सरनेम के सब कोई रहते हैं तभी फैमिलीज बनते हैं, या फिर एक ही ब्लड रिलेशनशिप को वो फॉलो करते हैं, या फिर उनके ही खानदान जो बोलते हैं, या फिर उनके जो कल्चर्स को फॉलो करते हैं वैसे टाइप के। तो यहाँ पे जैसे हो गया मेरा सरनेम के अकॉर्डिंग दास फैमिली हो गया, वैसे ही यहाँ पे मल्टीपल पर्सन्स हैं, जैसे कि आसपास में कुछ भी हो, साहू हो या फिर अदर अदर फैमिलीज हो, तो ये फैमिलीज को अगर ज्वाइन कर दे तो क्या बनेगा, सोसाइटी। एंड इसके अंदर हिंदू है, मुस्लिम है, तो वो हो जाएंगे कम्युनिटीज, ठीक है। तो उसके बेसिस पे family is the first small and the social group of the society. ये स्मॉल यूनिट है, स्मॉल यूनिट होगा, वर्ड छोटा है, फिर से आप करेक्ट करेंगे, या फिर नहीं याद आया तो पूरा लिख दीजिएगा, मैं नेक्स्ट क्लास में आपको याद दिला दूंगी, ठीक है। Family is the first small unit and social group of the society. ये सोशल ग्रुप है, एक छोटा सा सोशल ग्रुप है। यहाँ पे हम जैसे कि हमारा फैमिली फ्रेंड्स होते हैं, या फिर फैमिली को छोड़ दीजिए, अभी फ्रेंड्स का ग्रुप है तो हम ग्रुप क्यों बोलते हैं, वहाँ पे तीन चार पर्सन भी रहेंगे तो ग्रुप बोल देते हैं। तो वैसे ही फैमिली भी एक छोटा सा सोशल ग्रुप है, because यहाँ पे रिलेशनशिप है, यहाँ पे रूल्स हैं, रेगुलेशंस हैं, हम एक दूसरे के लिए केयर करते हैं, we care about everyone और जस्ट लाइक हम शेयर करते हैं अपने ओपिनियन को, थॉट्स को, एक्सप्रेशंस को, इसलिए फैमिली एक सोशल ग्रुप है, ठीक है। Family is connected with the blood relation. किसके थ्रू कनेक्ट होता है? ब्लड रिलेशन, खून का रिश्ता रहता है। That is it includes different family members together. यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट सबके घर में ना सबके दिमाग अलग अलग चलता है। That means कोई चाहता है कि मेरा एम है मैं डॉक्टर बनूंगा, मैं इंजीनियर बनूंगा, मैं टीचर बनूंगा, या फिर मैं एक बिजनेसमैन बनूंगा। तो ये जो इतने टाइप के वेराइटीज लोग ना यहाँ पे मेंबर्स एक साथ रहते हैं एक ही जगह पे, एक ही रूफ के अंदर पे, तो that is called हमारा स्मॉल ग्रुप और स्मॉल फैमिली। तो ये फैमिली सोसाइटी का फाउंडेशन है, नींव है। That means इसके बिना सोसाइटी बन ही नहीं सकता। विदाउट फैमिली एक सोसाइटी बनता ही नहीं है, ठीक है। अगर ये अर्थ से सारा सोसाइटी को, सॉरी फैमिलीज को हटा देना, ये सोसाइटी और नहीं बोला जाएगा इसको, ठीक है। It is the first social institutions and group that shapes the individuals personality and individual relationship also. यहाँ पे और भी ऐड कर सकते हैं, नहीं तो चलेगा, इतना चलेगा। इंडिविजुअल्स एंड पर्सनालिटी ये सब मेंशन कर सकते हैं। ये क्या है? एक फर्स्ट सोशल इंस्टीट्यूशन है। इंस्टीट्यूशन पे आप क्या करते हैं? एक पर्टिकुलर इंस्टीट्यूशन पे ऑर्गेनाइजेशन जैसा काम होता है जहाँ पे कुछ पढ़ाई होता है या फिर कोई काम होता है, ऑफिशियल वर्क होता है, या फिर जहाँ पे हम कुछ डिसाइड करते हैं फर्दर अपने फ्यूचर के लिए, बिजनेस वगैरह ये सब, तो वहाँ पे कुछ डेफिनेट एक चीज़ होती है ना। तो वैसे ही सोशल इंस्टीट्यूशन फैमिली को बोला गया because from the starting point एक बच्चा वहां से ही लर्न करता है, इसलिए इसको बोला गया सोशल इंस्टीट्यूशन, ठीक है। इसको बोला गया, अगर हम बोले इसको हिंदी में, इसको बोला गया पहली पाठशाला। Family is the first institution that is called पहली पाठशाला, ठीक है। पढ़ाई होता है, लर्निंग करते हैं हम लोग, बहुत कुछ सीखते हैं फैमिली से। Definition of family, so according to Clare, that is not clear, Clare, C L A R E, ठीक है, क्लियर। सो क्लियर के according family is a group of persons who live under the same roof and are connected by bloods और ब्लड रिलेशनशिप आप मेंशन कर सकते हैं, and own a consciousness of kind on the basis of locality. So हम एक ही जगह पे रहेंगे, हमारा खून का रिश्ता है, यहाँ पे पर्सन जो भी है एक ही छत के नीचे रहते हैं, एंड हम लोग अपने जो ज्ञान बुद्धि आप बोल सकते हैं, नॉलेज बोल सकते हैं या सेंस बोल सकते हैं, सेंस के हिसाब से एक दूसरे के लिए इमोशनल अटैचमेंट कैरी करते हैं और लव भी कैरी करते हैं, एंड एक ही जगह पे रहेंगे, एक साथ ही मिलजुल के रहेंगे। So that is called family. ये होता है फैमिली। अभी इसके कैरेक्टरिस्टिक्स देखिए। Supplement of social trait, family क्या देता है आपको, मतलब आपके जो माता पिता हैं और ग्रैंड पेरेंट्स हैं या पेरेंट्स हैं, वो आपको क्या दिया, कैरेक्टर्स। सो कैरेक्टर्स को हम यहाँ पे मेंशन करते हैं जेनेटिक्स और बायोलॉजी के टर्म्स में। ट्रेट्स मीन्स होता है कैरेक्टर्स।
ट्रेट्स मीन्स होता है कैरेक्टर्स। अभी सोशल कैरेक्टर्स, सोसाइटी में रहने के लिए कैरेक्टर्स देता है। Number two, focus on social organisation. हमारा मेन मोटो ये रहता है ना कि हमारे बच्चे आएँगे या फिर हमारा नेक्स्ट जनरेशन आएगा तो वो सोसाइटी में कैसे एडजस्ट करेगा, वो बड़ा होके क्या कर सकता है, क्या बन सकता है, तो उसके लिए वो क्या क्या सीख रहा है। Social organisation means social rules को सिखाएँगे कि तुमको कहीं भी जाना है कुछ रूल्स को फॉलो करना है, तुम्हें किसी को भी देखना है तो उसको ग्रीट करना है, तुम्हें उनके पैरों को छूना है। तो हम जो रूल सिखाते हैं ना ये घर से ही होता है। तो ये हम किस पे फोकस करें, फोकस ऑन सोशल ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। अभी number three, complete informal sorry complete in form of organisation. Informal आ गया मेरे माइंड में, complete in form of organisation. So यहाँ पे ना हम क्या करते हैं, जैसे ऑर्गेनाइजेशन में काम होता है, कुछ रूल्स रहते हैं, वहाँ पे भी लीडर है, तो हमारे घर के भी कोई कोई लीडर रहते हैं। जैसे कि पेरेंट्स में पापा रहते हैं, पापा के बाद क्या कौन होता है, मम्मा रहते हैं। That means माता पिता ही लीडर्स हैं, वो जो रूल्स डिसाइड करते हैं बच्चों के लिए उसी को मानना पड़ता है। सो, उसी के फॉर्म पे हमारा सोशलाइजेशन और समाजीकरण पूरा होता है। अभी नेक्स्ट कैरेक्टर देखिए, sorry family is based on universality. अभी देखिए फैमिली हर एक जगह है, ठीक है। आप अगर लंदन में जाएँगे फैमिली नहीं मिलेगा क्या, ब्राजील हो, लंदन हो, फ्रांस हो, जहाँ पे भी जाना है, उड़ीसा से बाहर चलो, दिल्ली में चलो, मुंबई पे चलो, सारी जगह पे फैमिली है। एंड वैसे ही कुत्ते का, बिल्ली का, मतलब डॉग, कैट, सबका फैमिली है। तो ये फैमिली यूनिवर्सलिटी है, that means पूरे विश्व में ऐसे ही रूल्स को मानते हैं। Feeling of responsibility in them. So यहाँ पे ना लोगों के अंदर कौन सा रिलेशनशिप है, रिस्पॉन्सिबिलिटी का। Because हम ब्लड रिलेशन कैरी करते हैं, उसके लिए तो पहला रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत बड़ा रिस्पॉन्सिबिलिटी आता है। उसके बाद जो आप न्यू फैमिली को जाते हो, that means marriage करते हो या फिर न्यू फैमिली को एडप्ट करते हो। मैं अगर बॉय होती तो मैं न्यू फैमिली को एडप्ट करती, कैसे, मैरिज करके। एक हमने एक रिचुअल्स के साथ नॉट किया ना, मतलब हमने मैरिज किया, अभी मैरिज के थ्रू मैंने उनके फैमिली को भी एडप्ट किया, तो वैसे ही वो गर्ल आएगी जो मेरी फैमिली को एडप्ट करेगी। तो इसमें रिस्पॉन्सिबिलिटी का बात बहुत बढ़ जाता है। ये ब्लड रिलेशन तो है नहीं, but love, affection and responsibility रहता है। तो यहाँ पे भी और एक न्यू बिग फैमिली बनते हैं। Then last, rules, traditions, cultural values and principle also present. यहाँ पे क्या क्या प्रेजेंट है, यहाँ पे ट्रेडिशंस है, हम लोग ट्रेडिशनल कपड़े पहनते हैं अकॉर्डिंग टू our संस्कृति, जो भी हम अपना कला है, संस्कृति है, उसके अकॉर्डिंग चलते हैं। उसके अकॉर्डिंग कल्चरल वैल्यूज़ भी लेते हैं, कल्चर संस्कृति के जो नियम है, रूल्स है, उसके भी वैल्यूज़ लेते हैं, एंड प्रिंसिपल्स जो नीति नियम है उसको भी पालन करते हैं। इतना हो गया। सो, इतना क्लियर है तो नेक्स्ट क्लास में हम फैमिली से और भी बहुत लंबा है, बहुत सारा चीज़ है, वहाँ से कंटिन्यू करें। इतना समझ आया?